असलाम आलेकूम बिसमिल्ला रह्मान रहीम इनर्जी रिसोर्सेस रिलेटेट हमारा अज लास टॉपिक है बहुत ही छोटा टॉपिक है मैंने बहुत ही शौट वीडियो बनाई है शौट नॉट्स में आपको खेलिफाइ किया है क्योंकि एनर्जी सोर्सेस में और कंसरबेशन असलाम इनर्जी वाट यसेस्टेनिबिलिटी वाट डास टॉपिक है शौट अब्ली इसक्स करेंगे वाट इस सस्टेनिबिलिटी का मतलब है कि आप कोई भी चीज जो है आप यूज कर रहे हो वह से प्रॉपर मेंटेनिंस के साथ यूज की जाए कि ना वो खतम हो ना वो और वो यूज भी हो जाए तो यूज कर रहे हैं वह ऐसी ही जाएं कि उनकी डपलीशन एवाट की जाए कि वो खतम ना हो जाएं फ्यूचर में बिलकुल बैलंस रहे इसके यूज में तो मैंटेन तो बैलंस एको सिस्टम ठीक है, एको सिस्टम में हमारे पूरी लाइफ और सारे इन्वाइनमेंटल भी आ जाता है Sustainable energy, what is sustainable energy? The use of energy is considered sustainable if it fulfills the needs of present generation without compromising the needs of future generations मतलब आप energy को ऐसे use करो कि वो sustainable रहे आपकी भी जरूरी जरूरीयात पूरी करे और future life में आपकी generations वगारा की भी सारी जरूरीयात पूरी करे ये ना हो कि आपकी future life में वो खतम हो जाए और आपकी सारी future generations जो हैं वो ऐसी ही बैठी रहे है without electricity, ठीक है Form of energy that can be used again and again without putting a source in danger of getting depleted, expired or vanished in future ठीक है, आपने energy को ऐसी use करना है, ऐसी sources use करनी है जो कि दुबारा दुबारा use भी हो जाएं और उनके खतम होने का कोई खच्चा भी ना हो, कोई ऐसा खत्रा ना हो कि आपकी future life में future generations के लिए expire हो जाएगी, vanish हो जाएगी, बिल्कुली खतम हो जाएगी It must be sustainable at three levels, इसको three levels पे sustainable होना चाहिए sustainable energy को environmental sustainability आजाती है, social sustainability आजाती है and economic level पे आजाती है environmental यह कि आपके environmental friendly होने चाहिए, कोई ऐसी global warming या पर pollution causing नहीं होने चाहिए source and socially आजाता है कि आपकी ऐसे इतनी divers हो कि वो इतनी energy और food produce करें कि वो सबको provide हो सबको मिलें, socially भी हमारी sustainable हो, economic यह आजाने कि चाहिए कि आपकी easily purchaseable हो, इतनी जादा cost ना हो, उसको और subsidies वगरा ना लगी हो consumer easily उसको cheapest rate पे खरीज सके, ठीक है, environmental, social and economic आजाते है sustainability levels में why its important, Jiski इतनी important स्क्राइस क्यों है, जैसे जैसे हम आरी population जादा होते जाती है, हमारी energy की electricity demands भी जयादा होते है, zyada zyada buildings बन रही हैं, घर जादा बन रहीं हैATION, population जादा कि वजशे है हमारे alliances वादा हो रही है, डे by day population increase कि वज़ा से हमारी electricity demand भी जादा हो रही है, जिसकी वज़ाजे हमारी sources वगरा का भी available होना बहुत जरूरी है तो जो हमारी electricity produce हो रही है basically वो coal से produce हो रही है the basic source of energy is electricity is coal जो के हमारी sustainable source नहीं है it is non-sustainable और coal जो हमारी fossil fuels में से आजाता है जो के हमारी non-renewable है this is also not the renewable one तो हमारी coal की burning वगरा से जो हमारी electricity produce होती है उसके वाज़े हमारी environmental pollution भी cause होती है वो sustainable भी नहीं है उसकी depletion का भी खच्चा है इसलिए हमारी जो basic source of electricity है हमें वो change करने चाहिए ताके हम energy को sustain कर सकें reuse कर सकें ऐसी source जोने चाहिए जो के बिल्कुल deplete ना हो अगर हम coal से ही electricity produce करते जाएंगे और changes नहीं लेकर आएंगे तो हमारी future life में ये coal का खात्मा हो जाएगा और हमारी electricity नहीं produce होगी इसलिए हमारी sustainable source करना बहुत जरूरी है sustainable sources में हमारे पास कहा जाते है solar, wind, hydrolytic जो हमारे renewable वाले हैं वो सारे भी नहीं है ऐसे जो कि बिल्कुल डेपलीट नहीं होती है और उसको हम कहते है sustainable ठीक है solar, wind, hydrolytic, geothermal हमारे पास कुछ examples है sustainable sources की वो आजाती है all are stable and available in plenty ये ऐसी sources हैं जो कि बिल्कुल stable भी हैं और all time available भी हैं इनकी availability भी all time है sustainable sources हमारी ये आजाती है हमारी kवी deployed है again and again use भी हो जाएंगी reuse भी हो जाएंगी, renew भी हो जाएंगी और ये depletion में भी नहीं जाएंगी protection of natural resources हो जाती है environment हो जाती है natural resources की भी protection हो जाती है like गर अगर हम fossil fuels की production कम करते जाये gives To natural resources जो है वो independent protection हो जाती है कि को municipalities cause in no renewable its vienen energy generated how to橋 अधिर पॉलेशन वगारा कोज नी होती है the어칌 कमारिक इंगरा अपर इंगरा कोज फ्रक्शिट नी होती है नो मूर कार्व अधिए प्रक्ष्ट इतनी जादा अधिर अप्रक्षक्ट नी होती कि आपकी हल्स के लिए हैसाarड इस हो so this is also the environmental friendly one. ठीक है How to use energy in a sustainable way? यह कुछ बहुत ही simple ways हैं हमने पहले भी discuss किये हैं conservation में भी यह वही सारे तरीके हैं कि हमने energy को use कि efficiency से use करना है कि हमारी energy sustainable way में energy use हो ठीक है develop and expand the existing sources that are more sustainable इसी सोर्से यूज की जाएं जो के more sustainable हैं जो कि मैंने for example देती है solar wind related hydroelectric related geothermal related use energy more efficiently with least wastage ठीक है आपने energy को भी efficiently use करना है लाइक हम life styles में जेदें भी केंडियर लेकर आते हैं वह सारे इसमें included हैं या फिर appliances वगारा की change करना switch the source fossil fuels to alternative sources ठीक है आपके जो भी source fossil fuels से related है उसको आप alternative sources के साथ change करें like heaters वगारा है अब electric heaters वगारा भी आगे हुए है not coal burning वगारा से भी नहीं करना चाहिए some lifestyle changes हमारे पास lifestyle changes में वही आज़ा थी है transport related कि public transport यूज करें walking cycling prefer करें lights और switches बंद कर जाए जाए अगर इस्तमाल में नहीं है तो और चोटे हेकल्स इस्तमाल किया जाए energy efficient cars जो battery वाली cars है वो इस्तमाल की जाए जो कि pollution भी निंग कॉज करती है rechargeable batteries यूज की जाए recycling की जाए औ plastic products है और insulated roofs बनाए जाए efficient heating systems लगाए जाए हर solar panels green electricity को के उपर switch कर लिया जाए अपना सारा electricity का system अपनी electricity electric appliances की सही से maintenance की जाए और appliances को new energy efficient appliances आ गए है अब काफे सारी जो के new technology के साथ आप उसको replacement कर दें तो आपकी यह सारी काफी lifestyle changes आती है कि ही elements में हमारे पास energy efficiency आ जाती है development of new competitive energy technologies जो हमारे new energy efficient technologies है वो यूज की जाए है वो जादा साथ जादा development की जाए उसकी ताकि पूरी दुनिया में easily availability हो उनकी और अपने lifestyle और habits वगारा की changes की जाए है यह हमारी key elements में आ जाता है और reduce fossil fuel energy consumption जो भी हमारी energy consumption fossil fuel से related है जो हमारी उतनी burning वगारा से हो रही है उसको क हम से कम किया है ठीक है majorly जो आपका यह आ जाता है solar wind and hydro electric geothermal related वो यही है कि आपकी sun earth और moon यह सही से अपनी place में चलते ही जाएंगे sun ने अपनी sunlight देती जानी है उसकी sunlight नहीं रूपनी जब तक हमारे जिन्दगी है sun sunlight प्रोवाइड करनी है आप easily solar panels वगारा यूज कर सकते हैं जैसे जैसे sunlight प्रोड्यूस होते जाएगी और हमें गर्मी मिलते जाएगी hydro geothermal energy भी generate होगी क्योंकि earth की घर्माईश वगारा ऐसी ही continuity चलते जाएगी यह भी not deplatable है ठीक है और जैसे यह movement है sun की moon की earth की ठीक है इन्होंने भी move होते रहना है अपने solar system में अपने timings के accordingly उन्होंन पी हमारी फिर non depleting में आ जाती है और इसी तरह से इनकी movement से हमारे oceans की waves प्रोड्यूस होती है वह भी आपकी बिल्कुल renewable है आपकी all time availability है इनकी plenty availability है और stability भी इनकी काफी है तो आप प्रॉपर्ली वह जो wind से waves प्रोड्यूस होती है टाइडल वीज वगारा ocean energy आपकी ocean energy भी sustainable source म आ जाती है ठीक है यह आपकी मतलब ऐसी system है जो आला ताला ने इस तरह के निजाम बना है कि यह सारे चीज़ें तो चलती रहनी है सनलाइट आती रहेगी तो जियोत्रम अगरी energy प्रोड्यूस होती रहेगी heat generator होती रहेगी sunlight से हमारे solar system चलते रहेंगे और इनकी earth sun और moon की movement से हमारे wind चलती रहेगी wind की जनरेशन होती रहेगी wind की जनरेशन होती रहेगी और wind से भी generator वगारा turbines और चलते रहेंगे और even ocean वगारा की waves प्रोड्यूस होती रहेंगे इनकी movement से जिसकी वज़ा से हम tidal energy produce कर सकते हैं इसी तरह हमारे जो dam की energy हमारे pan की availability हमारे जमीन से कम नह होनी और जितनी आला ताला ने हमें माशाला जो दी भी है अलहमदुल्ला उससे हमारी जो dams की production से energy electricity प्रोड्यूस होती है वो सारी हमारी sustainable वे आ जाती है ठीक है यह ऐसी है जो हमारी कभी डेपलीट नहीं होंगी इसलिए हमें चाहिए कि हम energy जो है वो अपनी sustainable sources से यूज कर हमें यूज कर सब्सक्राइए है असानी से